हाँ दोस्तों राजवन सिंग महली प्रोपर्टी गुरुकुल चैनल जो आप आपका अपना चैनल है मैं आपका बहुत बहुत ज़्यादा स्वागत करता हूँ और आज का जो टॉपिक है वो बहुत बढ़िया टॉपिक है प्रोपर्टी ग्यान बचाए नुकसान बहुत ही उम्दा टॉपिक आपके लेके आया हूँ और उमीद करता हूँ कि यह टॉपिक आपको पसंद आएगा जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब करके गंटी वाला बटन दुबादो ताके इस तरीके की वीडियो आपसे मिस ना हो जाए जो आपके लिए क्रोड़ो रुपे का फैदा करने वाली है सो सबसे पहले प्रोपर्टी ग्यान बचाए नुकसान में मैंने जो आज का जो सेलक्ट किया है मैंने तीन प्रोपर्टी सेलक्ट की हैं आपके लिए जिनके बारे में मैं आपके साथ डिटेल में बताऊंगा एक तो मनाली में होटल है, दूसरा विशाल मेगा मार्ट हर्याना में है और तीसरा राजस्तान का होटल है, जो ये इन प्रोप्टियों के साथ मेरी भेंट हुई, मेरी मुलाकात हुई, और मुलाकात में मैंने वहां पर क्या किया क्या सीखा क्या आपके सीखने वाली बात आपके साथ करने वाना हूँ सो सबसे पहले मैं मनाली होटल की बात करता हूँ मनाली मुहाली आपस गए तो हम जब उनके पास गए तो वहां पर जैसे मेरी आदत है कि जब भी मैं किसी नए शहर में जाता हूं तो वहां प्रॉपटी के बारे में जानकरी जूरूर लेता हूं तो इसमें भी हम जब मुनाली में गए तो मुनाली में भी उसको बोला बंटी भाई कैसे हो ठीक है और यहां प्रॉपर्टी कैसे है कोई प्रॉपर्टी दिखाओ हमें तो वह प्रॉपर्टी दिखाने के लिए हमें ले गया जो एक होटल था और होटल का जो हमें लेके गया तो 3.5 क्रोड पिया उसकी demand थी मालिक की बंटी का अपना hotel नहीं था बंटी के किसी आगे जानकार बंदे का hotel था तो 3.5 क्रोड तो मैंने कहा है यार 3.5 क्रोड पिया है जैज रेट ही जैंडे क्योंकि मेरे को तो तो पता नहीं वहाँ का rate नहीं पता था मेरे को तो मैंने वहाँ उनके साथ जो बात कर नहीं धी बात करने वाली बात करी है वहाँ वह बात यह थी के यहां पर जहां पो होटल बना हुआ है वहां जमीन का क्या रीट है तो यह होटल था दोस्तों 200 गज में बना हुआ 200 सकेर याड में बना हुआ था और मैंने उसको पूछा कि इसका रेट क्या है वो कहते जी 75 से लेके 80,000 पे गज के हिसाब से रेट है चलो मैं कहते हूँ 80,000 पे सकेर याड भी हो पर सकेर याड भी हो तो 200 गज का प्लॉट का रे से देड़ करोड़ की तो एक करोड़ साट लागी जमीन हो गई और इसके उपर जो इसकी कंस्ट्रक्शन है कॉस्ट ओव कंस्ट्रक्शन और वो कितनी है जितना उनका मतलब बना हुआ था तो मैंने उसका अहसाब कताब जो लगाया था तो तक्रीबं तक्रीबं यह 75 लाक की चीज के वो साड़े तीन क्रोड पे मांग रहा था कोई दिक्कत नहीं बगवान और ग्राहक से जितना ज्यादा मांग सको मांगो मांगना भी चाहिए क्योंकि महात्मा गंदी ने कहा है ग्राहक प्रमात्मा का रूप है और प्रमात्मा से जितना ज्यादा मांग सकते हो तो मांग लेना चाहिए तो वो भी साड़े तीन क्रोड पे मांग रहा था लेकिन हम तो वैपारी ठारे हमने देखना नेलसिस करना था क्योंकि बेंजामिन ग्राम की कताब है जो इंटेलिजन इंवेस्टर तो उसमें उसने सिंपल बाते तीन ही बताई है कि वो जो आपका पहले सब नंबर पर नेलसिस है प्रॉपर नेलसिस होना चाहिए आपका भी नेलसिस क्या है अब नेलसिस में निकल के यह आया एक पॉइंट साथ क्रोड पर की जमीन और पच्छतर लाकर पर कंस्टक्शन तो दो क्रोड पैंतिस लाकर प्या होना चाहिए था लेकिन वो हैर सेट पर साड़े तीन क्रोड पर मांग रा था तो जब उनके साथ फिर बैठके मीटिंग होई उसको समझाया सब कुश करा तो वो जो डील है डाई क्रोड के बीच में डील हुई त मतलब उसकी निकालेगी उसके बाद उसका फपने क्सक्शन निकालेगी उसके बाद होटल की अकूपेंसी देखी गी उसमें खाने हैं कितने नहीं मतलब कई फेक्टर थे जो उसमें कंसिडर किये गे और कंसिडर करने के बाद जो हमें दो करोड पैंती लाख रिपे के कॉस्प था वो पंद्रा बीस लाख रिप्या उपर डाल के उसकी डील करवाई गी तो यह आप समझ सकते हो कि अब इसमें जादा नहीं जैदी हम इसको यह कलकुलेश्ण ना करते जो बंदा साठे तीन कोला है हम सब समाती करोड में लेकिन उसके पिन प्वंड तक जाने के लिए हमें उसकी लैंड कोस्ट कोस्ट of construction उसकी होटल की booking occupancy कितनी रहती है उसमें खाने के कितने स्टाफ कितने हैं खर्चा कितने हैं वो सारे calculate करके यह डाई क्रोड़ पे में डील कर ली गई इसका मतलब यह डील इस तरीके कि यह property मिल लिए है तो यह कितने में होने चाहिए मतलब इस तरह इसका रेंट है यह मेरी साथ बात करने लगे मैंने कहा भी यह यदि इतना रेंट है तो इतनी इसके आसपास होने चाहिए तो वह कहने लगे कि यार्ट जिस बंदे ने हमें property दिखाई है वह property में नया है उसको ज़्यादा तजर्बा नहीं है यदि आप हमारी मदद कर दो यह डील हमारी करवा दो तो मैं आपका ठेंक्यू करूंगा और जो आपका जो बंता वह भी दे दूँगा मैंने का कोई बात नहीं वह मेरे बहुत अच् हैं तो चलके हम चले गए शिमला में बंदा रहता था मालिक था जो यह कालका हर्याना का है तो इसमें हम जो शिमला में के शोग सूधन का नाम था होटलियर थे बहुत बड़िया बिल्डर भी थे तो जब हम उनने उनके साथ बाचीत चलाई तो बाचीत चलाई हमने लोंग कि हमें टाइम तो पूरा दिन लग गया लेंकिन जब हम बात निकल के आई तो तीन करोड़ पांच लाख में वह डील हो गई मज़े की बात यह के यह बन्दे जो लेने वाले थे तीन करोड़ 440 लाख रपें के इन्होंने हमें पैसे दे दिए थे कि आप 3 करोड 40 लाख रपे तक हमारी डील करवा देना इसमें कोई बुराई नहीं है हम 3 क्रोड 40 लाख रुए गे लेकिन हमने अपने तजर्बे गे इसाब से उससे एक एक बात करके शोग जी से शोग सूच से बात एक एक चीज़ बात करके हम वहां तक लेगे कि यह जो डील हमें 3 क्रोड और 5 लाख वे में डन कर दी और जिस बंदे ने डील ली वही वाज है तैंकपूल टू मी के यार आया आइक वज़ा से यह हुग अ क्या हुआ हमने शोग जी से जब बात शूद शुरू की तो उसके साथ हमने सारी बातें डिसकु सकी जो उसमें मैंस पॉइंट थे वो डिसक्स किये जो उसमें प्लस पॉइंट थे वो डिसक्स किये मैंस पॉइंट के हिसाब से हमें जो रेट लगाया हमने दो करोड़ा सी 85 लाक रपया उसका रेट लगाया था लेकिन वो जाके 3 करोड़ 5 लाक में डील होगी और 35 लाक रपया परचेजर के हिसाब से यह सस्ती प्रॉपर्टी हमने उसको लेके दी और वो बंदा बहुत ज़्यदा खुश है और मज़ा आ गया कहता है यह आपने इस अपने तरीके से करा तो यह आपने भी यह जो अदमी जो मेरे वीडियो को देख रहे हैं आपने भी बिजनस में हर टेक टेक्स वर्तन है हर टेक्स यूज कर लोगे तो डेफिनेटली आप जो रेट है पर चेजर के तौर पर रेट है वह हैर सैड पे नहीं जाएगा यदि यह वैपार के अंगल से ली होती तो यह समझा मतलब 35 लाग रपया सस्ती मिल तो हमारी यह डील 35 लाग रपया तो उसी द नहींग्यों सकती थी हमें अराम से मिल सकती थी सो यह में देखा एक एक चीजित देखी उसमें प्लस देखा उसमें मैश देख उसका रायाईदार बीशूत वह कईकशों हो स्में कैलकुलेशन करने के बाद हमें यह 35 लाग रपर डील सस्ती मिली इurn皆 बहुत ही अच्छा मत और कोई कुशी नहीं लिया, उनसे कुशी भी नहीं करा, लेकिन उनको बेस्ट डील लेके दी, ये मैं इस बात के लिए बहुत खुश हूँ, तो अगली जो डील है, अगली राजस्तान के होटल में, मैं गया था 19 मार्च 2007 को, हम राजस्तान में गहे गोमने के लिए with the family, तो जाते हैं हमें जैपुर से 80 km पहले एक होटल पढ़ता है, Highway King, तो हम वहां रुके, तो वहां रुके तो वहां पर जो हमने खाना-खुणा खाया रात, night stay वहीं की, और वहां पर जो मैं आपको बता जुक्ता हूँ के मेरी आदत है, कि मैं देखता रहता हूं, कि यहां पर ज लेटर था, गनेश नाम का लड़का था, तो मैंने उसको कहा, जब रुबरात को उसने में हमें डिनर करवाया, तो गनेश भाई, यहां पर आसपास में कोई बंदा कोई प्रोपर्टी का काम करता हो, तो हमें मिलाना, तो दूसरे दिनों, 11-11 बजे, जब हमने होटल को रहता है था, पच्छात्र लाख, बिगा, बिगा का मतलब था, वहाँ 3,025 गजगा बिगा है हुआ, पच्छी सकेर याड, तो यह मोटे-मोटे तौर पर पच्छी सोर्वे घजमें जमीन पढ़ ले थी, पच्छी सोर्वे घजमें, अब मैं ठेहरा बैपारी, तो मैंने इ मनेजमेंट या मनुपलेशन जो भी इसको कह सको, तो जब मैंने उसका पच्छी सोर्वे घजमें, तो फिर मैं महाली में आगया अपने शहर में, तो महाली में जब मैंने देखा, तो वहाँ पर जो हमारे कमर्शियल प्रॉपर्टी थी, उसका रेट ढाई लाख फर पे पर सेंट पर महाली 100% पर एक पर सेंट पर तो कॉस्ट ऑफ कंस्रक्षिन जो वह सेम रहनी है, महाली में भी सेम है और राजस्तान में भी सेम है, दो चार पर सेंट का इदर उदर हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं होगा, जब यह द यह चीज़ देखी कि हमें एक रपे मे जो रूम रेंट था तो जब मैंने महाली के हिसाब से बनाया तो महाली में भी रेट तक्रीमत तक्रीमत पंदरा सो के आसपास ही आड़ा तो मेरे को कॉंफिदेंस बहुत हुआ वहां पर कि यार यह हमें 100 पे की विज़ाए एक रपे लगा के यदि यहां होटल खोला जाए तो हम उतने पैसे कमा सकते हैं जितने महाली में हम इससे 100 गुना ज्यादा पैसे लगा के कमा सकते हैं तो यह जब calculation करी गई सब देखा गया इसके बाद फिर मैंने और property देखी वहां पर मेरा राजिस्तान में उस दिन से मन बना था कि राजिस्तान में थोड़ा बहुत हमें काम करना चाहिए तो डेफिनेटली हमें इस चीज का benefit मिला देखने वाली बात यह थी एक धाई लाखर पे गज का रेट और एक 25 और गज का रेट आज भी महाली में यदि रेट लगाए 5 लाखर पे गज का रेट है और यह ज्यादा ज्यादा 5000 पे गज का रेट हो सकता है आ राजिस्तान विजिट करके आओ देखो आप ले सकते हो property उसको manage कर सकते हो वहां पर काम कर सकते हो नहीं कर सकते लेकिन एक बात तो तो तैह है कि आप लोगों की जो investment है लेंड कॉस्ट है जो सिर्फ एक प्रसेंट पर है यहां पर सौर्प है वहां का एक रप है यह बहुत बड़ा difference है दोस्तों यदि हमने business करना हो तो हमने हमें सारी तो सारा कुछी ही तो देखना है खर्चे कहां कहां से बचा सकते हैं जो आदमी अपने business में खर्चे बचाने में महर हो जाता है अपने सीख खर्चे बचाने सीख जाता है वह definitely अपनी business को ग्रोग करवा लेता है और आगे ले जाता है तो यह चीज़ें का हमने ध्यान रखना है और मैंने रियल सेट में जो सबसे चीज जो सीखी है हमने वही है CCM का वार्मूला में यह देखो लिखा हुआ है CCM का मतलब है calculation है दूसरे नंबर पर comparison है तीसरे नंबर पर management है हमने calculation कर लेनी है comparison कर लेने जैसे मैंने राज़तान का किया calculation मनाली होटल में मैंने calculation की के वहाँ पर जो land cost क्या है cost मतलब cost of construction उसमें क्या है उसमें खर्चे कितने हैं बीजली का खर्चा कितना आता है वेटर कितने यह सारी चीज़ें उसमें calculation में ले आया तो वह calculation ते यह जो राज़तान वार चाके 100 पे की चीज़ हमें एक रपे में मिल रही है और जो हर्याने वाला था मेगा मार्ट तो वह हमने हर एंगल से देखा उसको हर एंगल से विचारा इसलिए हम जितना हम expect कर रहे थे उससे नीचे उसको property को हम लेके आए तो दोस्तों यह चीज़ें का हमने द्यान रखना है यदि हम इन चीजों का द्यान रखने में कामियाब हो जाते हैं तो definitely हम अपना पैसा अच्छे तरिके से बढ़ा सकते हैं अपना बचाह सकते हैं अच्छा पैसा कमा सकते हैं हमारे पास जो दोस्त हैं हमारे investor էोसे dripping कर सकते हैं जो निए जो लोगों के जो लोग DOPER ना च पिर आप इस तरीके जब चीज़ें आपके पास होंगी आप सामने वाले के साथ बात करोगे, कॉन्फिडेंस के साथ बात करोगे, आँख में आँख डाल के बात करोगे, तो डेफिनेटली वो बंदा आपके साथ पैसे लगाने के लिए त्यार हो जाएगा. दोस्तों, अमीद करता हूँ, यह वीडियो आपको पसंद आएगी. लाइक करके शेर कर देना, बहुत जल्देंगे ने टॉपिक के साथ मिलूँगा, थेंक्यू वेरी मच्च.